स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है कंज्यूमर, सॉरी रिलीफ अवेलेबल पहले कर लेते हैं, कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबिलिटी करनी है लेकिन 10 मिनट के बाद करेंगे। पहले रिलीफ अवेलेबल की बात करेंगे। आप नोट्स निकाल लो सारे, निकालो निकालो, यहाँ पर नोट्स का बहुत काम आएगा, ठीक है, नोट्स का यूज ही बहुत है, ठीक है, इस पूरे चैप्टर में। कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबिलिटी नोट्स में है, पेज नंबर one thirty, 138 पर है, ठीक है बेटा, अभी सीक्वेंस से नहीं चल रहे, टॉपिक हर कोई कवर हो जाएगा, ठीक है बेटा। आगे बढ़ रहे हैं, टॉपिक है रिलीफ अवेलेबल और आपको रिलीफ दिखाई दे रहे होंगे 12, ठीक है। सारी बातों को बहुत आराम से समझना है, लेकिन शुरू की 3 बातें मैंने अब नहीं बतानी, ठीक है। तीनों बातें क्या लिखी हैं, repair the defect from the product और रिप्लेस द प्रोडक्ट और रिफंड द प्राइस पेड। तीनों बातों का मतलब समझ में आया, ठीक है ना। If repair is possible repair करा दो, अगर रिपेयर पॉसिबल नहीं है तो रिप्लेस करा दो, और अगर रिप्लेसमेंट भी पॉसिबल नहीं है तो रिफंड होगा प्राइस पेड, ठीक है जी। बेटा एक बात और समझ लो, यहां पर आप अपनी गलतफहमी को दूर कर लेना। आप सोचते हो रिलीफ कोर्ट एक देती है, ऐसा नहीं होता बेटा। कुछ पर्टिकुलर केसेस में पांच-पांच रिलीफ भी आते हैं, तीन-तीन रिलीफ भी आते हैं, चार-चार रिलीफ भी आते हैं। पॉसिबल जजमेंट्स जो हैं वो ये 12 हैं, इन 12 में से 3 भी आ सकती है, 4 भी आ सकती है, 2 भी आ सकती है, 1 भी आ सकती है, 6 भी आ सकती है, 6 भी आ सकती है, ठीक है। तो मल्टीपल रिलीफ एक साथ मिलते हैं, लेकिन हाँ पक्का 1, 2 और 3, इन तीनों में से मिलेगा एक, ये तो बात पक्की है, ठीक है। वैसे बता देता हूं, शुरू के 5 में से 3 मिल जाते हैं नॉर्मली हर केस में, पढ़ता हूं मैं। Fourth one, to pay a reasonable amount of compensation for any loss or injury suffered by the consumer due to the negligence of the opposite party. To pay a reasonable amount of compensation. बेटा मैं एक बात बोलता हूं, मान लो एक इंजेक्शन आता है 1000 रुपी का, ठीक है, और उसमें कोई शॉर्ट कमिंग है, ठीक है, कंज्यूमर को इंजेक्शन लगाया गया, फीवर उतारने का इंजेक्शन है, ठीक है, और उसको उसकी वजह से और हार्मफुल इफेक्ट हो गए, ठीक है, और उसको हॉस्पिटलाइज्ड होना पड़ गया, ठीक है, और बेटा हॉस्पिटल का बिल बैठा 5 लाख रुपए, तब जाकर वो ठीक हुआ, और आपने केस कर दिया, ठीक है। अब क्या क्या मिलेगा आपको? रिफंड द प्राइस पेड, खाली 1000 रुपए दे दे, घर भेज दे आपको।
To pay a reasonable amount of compensation suffered by the consumer due to the negligence of opposite party. पांच लाख आ जाओ, ये भी पे करने, ऐसे थोड़ी छोड़ देंगे आपको, ठीक है। अभी छो-, अभी छोड़ना तो दूर की बात, अभी जब पढ़ लोगे पूरी बात तो आपको समझ आएगा मैन्युफैक्चरर के कपड़े भी उतरवा लेगी कोर्ट। जब पूरा पढ़ लोगे तो स-, तब बताना मुझे क्या समझ में आया। Fifth one, to pay the punitive damages in the appropriate circumstances. बेटा प्यूनिटिव वर्ड पेनाल्टी से बढ़ना है, प्यूनिटिव वर्ड पेनाल्टी से बनना है। अब पेनाल्टी क्यों ले रहे हैं, किस बात की पेनाल्टी? बेटा देखो समझाता हूं आपको, पेनाल्टी लगानी जरूरी है, नहीं लगाएंगे तो दिक्कत है। क्यों लगा रहे हैं समझो। बेटा मान लो एक एक हजार रुपए के वो इंजेक्शन उसने मार्केट में पच-, पांच हजार बेच दिए, अमाउंट को थोड़ा सिंपल रखते हैं, यानी कि उसने को पचास लाख रुपए मिले हैं, ठीक है। उस सारा डुप्लीकेट था, एक रुपए की उसकी कॉस्ट थी, लगभग लगभग समझ लो, मान लो उसने पूरे पचास के पचास लाख कमा रखे हैं। अगर कोर्ट ये कह दे, देखो बहुत अच्छे से जानती है कोर्ट भी, हजारों में से एक लोग केस करता है, बाकी सब डर के मारे नहीं करते, या टाइम पीरियड बहुत ज्यादा लग जाता है, या हियरिंग में पैसे बहुत लग जाते हैं, कोई केस ही नहीं करता, ठीक है। तो कोर्ट ने कहा अच्छा एक हजार इसको दे दो और पांच लाख दे दो। बेटा मैन्युफैक्चरर तो फिर भी खुश है, पचास लाख कमाए हैं, पांच लाख दे भी दिए तो क्या, वो तो हर साल करेगा ये प्रैक्टिस, सीधी सी बात है। वो कहेगा अरे बढ़िया है, हर साल पैंतालीस लाख रुपए बच जाते हैं डुप्लीकेट प्रोडक्ट बेच के, और क्या चाहिए। बेटा अगर आपने केस कर दिया पक्का प्यूनिटिव डैमेजेस लगेंगे, which may vary to five times to the ten times. Court ने कहा आजा बेटा पांच करोड़ की पेनाल्टी दे जा, अब कर रिपीट। अब हम भी देखते हैं कौन रिपीट करता है। समझ आई बात? रिपीट करेगा जिंदगी में? करेगा नहीं। और अगर खाली शुरू की चार चीजों, अगर मैं बोलूं शुरू के चार रिलीफ में से दो रिलीफ आए तो बेटा पक्का रिपीट होती रहेगी, पूरी जिंदगी रिपीट होती रहेगी। एक बार लगा दो पेनाल्टी ठीक ठाक सी, जिंदगी में कभी रिपीट होगी नहीं। समझ आई बात? शुरू के पांच में से तीन रिलीफ पक्का मिल जाते हैं, ठीक है, एक दो तीन में से एक, एक रिलीफ पक्का मिलेगा, फोर्थ वन मिलता ही मिलता है, फिफ्थ वन मिलता ही मिलता है जनरल केसेस में। Sixth one, to discontinue the unfair and restrictive trade practices and not to repeat in the future. बेटा आप वर्ड देखोगे, ये वर्ड वार्निंग जैसे है, to discontinue the unfair trade practices and not to repeat in the future. ये क्या है? देखो कोर्ट ना किसी को क्रिमिनल बनाना नहीं चाहती बाबू। एक कंज्यूमर ने केस करा कंपनी के खिलाफ, पर बेटा मान लो उसने उसके साथ अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस किए लेकिन अननोइंगली, और कंज्यूमर को उससे कोई हार्म भी नहीं पहुंचा, लेकिन कंज्यूमर ने केस कर दिया, तो कई बार बेटा कोर्ट वार्निंग देकर भी छोड़ देती है, क्योंकि कोर्ट नहीं चाहती बेटा उसको क्रिमिनल बनाना। अगर कोर्ट ने उसके खिलाफ जजमेंट दिया ना तो उसको लगेगा यार मैंने अभी कुछ किया नहीं तो भी मेरे खिलाफ जजमेंट है, तो भी मेरे ऊपर पेनाल्टीज है, फिर तो बेटा वो क्रिमिनल बन ही जाएगा।
तो कई केसेस में बेटा कोर्ट वार्निंग देकर भी छोड़ सकती है। ये वार्निंग जैसे वर्ड दिख रहे होंगे आपको, ठीक है। सेवेंथ एट्थ नाइन्थ में इकट्ठे बढ़ूँगा। Not to offer hazardous goods for sale, to withdraw the hazardous goods from sale, to cease the manufacture and to desist from offering. ठीक है बेटा, ये तीनों वर्ड का मैं मतलब समझा देता हूं आपको। एक टाइम था बेटा, मैं सेवेंथ क्लास में होता था, नोकिया की एक बैटरी आई थी, जो बैटरी बहुत फट रही थी, ठीक है। बेशक मेरे को जहां तक बैटरी का नंबर ध्यान है, वो शायद बैटरी का नंबर था B L five C. Nokia phone आता था कीपैड, नोकिया ग्यारह सौ, ग्यारह सौ आठ वगैरह फोन आते थे, तैंतीस पंद्रह बहुत फेमस सेट हुआ करता था, ठीक है बेटा। बैटरी का नंबर था बी एल फाइव सी, शायद जहां तक मैं ध्यान कर पा रहा हूं। वो बैटरी बहुत ज्यादा ही फट रही थी और बहुत सारे इंडिया के पार्ट्स में फट चुकी थी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने केसेस किए, सेंट्रल गवर्नमेंट केस कर सकती है ना अगर बहुत बड़े लेवल पर इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो, तो कोर्ट ने ये पॉसिबल जजमेंट दिए थे वहां पर। देखो क्या दिए थे, not to offer. देखो बेटा सुनो सुनो, मार्केट में अब कोई नई बैटरी ऑफर मत करना, जो ऑफर हो चुकी है उनका क्या, एट पॉइंट विड्रू कर लो उनको मार्केट से, ठीक है, उनको भी मार्केट से हटा लो और नई ऑफर मत करना। और नाइन्थ क्या है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग बंद कर दो अभी से। तीनों पॉसिबल जजमेंट आ नहीं सकते, आ सकते, दिखाई दे रहा है, एग्जाम्पल समझ में आ रहा है क्या कहना चाहता हूं। ना तो मार्केट में ना ऑफर करो, ना उसकी मैन्युफैक्चरिंग करो, और जो ऑफर कर चुके उसको विड्रू करो। नोकिया ने सारी बैटरी विड्रू करी थी और फ्री ऑफ कॉस्ट बैटरी दी थी, नहीं सबको। समझ आई बात? ओके बात। Tenth one, to pay any amount not less than 5% of the value of defective goods or deficient services provided to be credited to the Consumer Welfare Fund or any other organization or person to be utilized in a prescribed manner. ये क्या चीज है? पेपर में अगर रिलीफ अवेलेबल आ गए, टेंथ पॉइंट आप जरूर लिख कर आओगे, टीचर को बताना हमारी नॉलेज कितनी है। हर टीचर कटवा देता होगा, लिखवाता नहीं होगा या बच्चे छोड़ देते हैं। मैं बोल रहा हूं टेंथ जरूर लिख कर आना, नॉलेज दिखाना कितनी है तुम्हारी। देखो समझो जरा इस बात को, इधर देखना जरा मेरी तरफ। <clears throat> बेटा मैंने अभी आपको कुछ देर पहले जब चैप्टर स्टार्ट किया था, मैंने आपको बोला था कंज्यूमर एसोसिएशन आपके बिहाफ पे केस कर देती है और कई बार तो आपसे पैसा भी नहीं लेती, ठीक है ना। और कई बार तो बेटा केस जीत के पैसा भी आपके घर छोड़ जाती है सारा। पता है क्यों छोड़ जाती है? क्योंकि उनको भी कुछ मिल जाता है। उनको क्या मिलता है? ये मिलता है। पढ़ो, उनको मिलता है बेटा not less than 5% of the defective goods और deficient services, not less than 5%। क्या करना है उसको? या तो कंज्यूमर वेलफेयर फंड में डालो या किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को दो जो इसी मैनर में यूटिलाइज करे उसको। समझो जरा क्या कहना चाहता हूं मैं बेटा। मेरे एग्जाम्पल जो चल रहा है, हजार इंजेक्शन पांच हजार रुपए का एक, पचास लाख रुपए के डिफेक्टिव गुड्स है। कोर्ट कह सकती है पांच परसेंट से कम नहीं, मतलब जो कंज्यूमर को पेनाल्टीज पेनल्टीज दिलवाई हैं, जो उसको डैमेजेस दिलवाई हैं, जो कंपनसेशन दिलवाई है, वो तो दिलवाई दिलवाई है।
कोर्ट कहती है कम से कम पांच percent, not less than five percent, यानी कि कम से कम पांच परसेंट इस कंज्यूमर एसोसिएशन को भी दो, ये कंज्यूमर के पर्पस के लिए इस्तेमाल करेगी। Not less than five percent है, ज्यादा कितना बताया नहीं, ऐसा नहीं कह सकती सौ परसेंट कह सकती है। पचास लाख रुपए इस कंज्यूमर एसोसिएशन को दे दो, क्योंकि ये कंज्यूमर के भले के लिए काम कर रहे हैं। भाई साहब जान निकलती है कि मैन्युफैक्चरर की, पक्का। ऐसा नहीं कह सकती एक हजार परसेंट, पांच करोड़ इसको दे दो, दस हजार परसेंट, पचास करोड़। दिख-, हाँ, डर, डर लग रहा है मैन्युफैक्चरर को, डर बहुत लगता है, पक्का बहुत डर लगता है इस एक्ट से। अभी रुक जाओ, मैंने अभी आपको क्या बोला, जब मैं पूरे बारह पढ़ दूंगा ना तो आपको लगेगा भाई मैन्युफैक्चरर के बाद पहले कुछ छोड़ दो यार, गलती होगी उससे, अब नहीं करेगा जिंदगी में कभी नहीं करेगा। ठीक है, बात समझ में आई? बात समझ आई? कम से कम पांच परसेंट देना पड़ेगा किसी ऐसी एसोसिएशन को या कंज्यूमर वेलफेयर फंड में डालना पड़ेगा, किसी ऐसी एसोसिएशन को जो कंज्यूमर के वेलफेयर के लिए काम करती हो, या बेटा कंज्यूमर वेलफेयर फंड में डाल दो। कंज्यूमर वेलफेयर फंड समझते हो, जैसे प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है, एक अकाउंट है बस और कुछ नहीं, उसमें जितना भी पैसा आता है वो कंज्यूमर के भले के लिए ही लगाया जाता है। फंड का मतलब कुछ और नहीं होता, कंफ्यूज मत हुआ करो, बैंक अकाउंट है एक बस, that's it. ठीक है, eleventh one, to issue a corrective advertisement to neutralise the effect of misleading advertisement. ये मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूं बेटा। देखो ये होते थे मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट। कई बार कोर्ट कह सकती है अच्छा मिसलीड कर रहे हो, एक नया एडवर्टाइजमेंट निकालो अपनी कॉस्ट पर जो न्यूट्रलाइज करेगा आपके मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट के इफेक्ट को, तो नया एडवर्टाइजमेंट आता था। मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट जो आ रहा था उसका इफेक्ट खत्म हो गया कि नहीं हुआ? ये दिखा रहा है ना कि कहीं ना कहीं डेंड्रफ रह जाता है, कहीं ना कहीं जर्म्स रह जाते हैं, ये भी अपनी कॉस्ट पे निकालना है, कोर्ट थोड़ी देगी इसके वैसे। एंड ट्वेल्थ वन, ये पढ़ लोगे तो बेटा बस दुनिया से विश्वास उठ जाएगा आपका, कभी जिंदगी में मैन्युफैक्चरर ना बनने की कसम खा लोगे आप। <laughs> To pay adequate cost to the appropriate party, भाई और क्या पे कराना है बता दो, क्या पे कराना है? To pay adequate cost to the appropriate party, ये क्या है ये भी समझ लो बेटा। कोई मान लो सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट फॉरम में कोई केस हुआ यहाँ पर के कंज्यूमर कोर्ट में, ठीक है, पर्सन है किसी गांव से आता है, उसने केस किया, लेट्स किसी का भी नाम ले लो, गागा लेडी से आता है, ठीक है, हियरिंग चली है छह महीने कंटिन्यूस, छह महीने उसने डेली अप डाउन किया है और लॉयर की फीस बहुत दिया है। ये कौन देगा? ये भी मैन्युफैक्चरर देगा। उसके आने जाने खाने का सारा खर्चा उसकी लॉयर की फीस भी मैन्युफैक्चरर देगा। To pay the adequate cost to the appropriate party. और भी लिखवा देता हूं मैं तीन चार।
कंपनी नाम करा दोगे उसका।
<laughs> हाँ, कंपनी नाम करा देते हैं उसके पूरी पूरी सीधी सीधी। <laughs> सर समझ में आया? सारे बारह पॉइंट समझ में आए? ठीक है, आ जाओ बेटा कंज्यूमर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज पढ़ते हैं, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से बेटा। अब थोड़ा पेस पकड़ लो वरना ये बारह बजे तक भी नहीं खत्म होता। ठीक है, कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत जल्दी से। ठीक है, आपको दिखाई दे रही होंगी दस रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसमें मैं अब, अब मैं बहुत स्पीड पकड़ूँगा बेटा। ठीक है, अब मैं बहुत स्पीड पकड़ूँगा। पेज नंबर 137 पे है कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबिलिटी दस है। ठीक है, मैं पढ़ना शुरू करता हूँ बेटा। सबसे पहले seventh one, most most important case studies के पॉइंट ऑफ व्यू से, ask for a cash memo on purchase of goods and service, this would serve as a proof of purchasement. आपको पता है मैं पहले भी बोल चुका हूँ। ठीक है, अभी देख लो, एक मिनट मेरी तरफ देखो तो मैं आपको कुछ समझाऊं। केस स्टडीज आती हैं, ठीक है, कंज्यूमर ने ये प्रोडक्ट खरीदा, इसमें ये शॉर्ट कमिंग थी, मैं बोल देता हूँ, लेबल क्लियर नहीं था, यानी कि आपका राइट टू इन्फॉर्म हर्ट हो रहा था, लेबल पे एमआरपी प्रिंटेड नहीं था, या vegetarian non vegetarian mark printed ही नहीं था। ठीक है, और आप केस करना चाहते हो, क्या आप केस कर सकते हो? बेटा देखो बता देता हूँ, वो कहीं ना कहीं आपको केस स्टडी जरूर देगा कि आपने बिल नहीं लिया। हमेशा हिंट होगा बिल लिया है कि नहीं लिया। अगर कोई हिंट नहीं होगा तो मान के चलना है बिल लिया है। ठीक है, हमेशा हिंट दिया होगा कि बिल नहीं लिया। अगर कुछ नहीं दिया तो मतलब बिल लिया है, फिर तो केस कर ही सकते हैं। ठीक है, मैं बता रहा हूँ, अगर आप केस स्टडी पढ़ना शुरू करोगे फिफ्टी परसेंट केस स्टडी अकेले इस वर्ड पे आएँगी, ask for a cash memo पे। जब पढ़ना शुरू करोगे तब करूँगा इसकी बात। तो बोल रहा हूँ बेटा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है ना, कैश मेमो पता है ना, बिल, बिल मतलब पक्का बिल जिसमें टैक्स लगा हुआ है, ग्यारह सौ अस्सी रुपए फीस है कल से। ठीक है, चलो जी, second point, buy only standardized goods as they provide a quality assurance. Thus look for the ISI mark on the electrical appliances, FPO mark on the food product and hallmark on the jewelry, egg mark on the agriculture and livestock related product. Okay, इतनी बात, दो बातें तो समझ में आ गई ना? हाँ, very good. Third one, learn about the risk associated with the product and services, follow the manufacturer instruction and use the product safely. ये आपकी ड्यूटी है। Learn about the risk associated with the product. बेटा डिओड्रेंट आते हैं, मैन्युफैक्चरर ने तो अपनी ड्यूटी पूरी करी है, लिखा हुआ है अवे फ्रॉम फ्लेम, हमारे कोई फतूर है। अच्छा एक बार फेंक के देख लूँ आग में होता क्या है, भाई फेंक ले फिर, जान डाल खतरे में अपनी, और फिर बोलता भी रही हो मुझे राइट टू सेफ्टी है, कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा बेटा। आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करो। Learn about the risk associated with the product, follow manufacturer instruction. Injection आता है ना, store in this to this temperature, बोलते हैं ना आपको, बोलते हैं ना, और हम नहीं रखें तो, या लिखा होता है अवे फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट, रख लो भाई सनलाइट में, फिर इस्तेमाल कर लेना जब कोई शॉर्ट कमिंग आ जाएगी, फिर कहना मुझे राइट टू सेफ्टी है, कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा।
समझ आई बात? आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हाँ, आज जान लो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कान खुल चुके हैं सबके। यार पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी बताओ, राइट बाद में। Fourth one, read labels carefully so has to have a information about the price, net weight, manufacturing date, expiry date. ये आपकी ड्यूटी है, रीड लेबल केयरफुली, ठीक है ना। और हम करते हैं बेटा, हम बिल्कुल करते हैं। कॉस्मेटिक खरीदते हैं तो पक्का सबसे पहला काम ही करता है एक्सपायरी डेट देख लो। कोल्ड ड्रिंक खरीदता है कभी देख, अरे क्या जरूरत है पी भाई। खाने पीने की चीजों में कोई जरूरत नहीं एक्सपायरी डेट। हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग, सब पी सकते हैं, सब खा सकते हैं। कॉस्मेटिक खरीदनी है, डिओड्रेंट, अरे अभी देख एक्सपायरी डेट, डिओड्रेंट एक्सपायर, अबे भाई क्या कर रहे हो यार जिंदगी में। आपकी ड्यूटी है एक्सपायरी डेट, मैन्युफैक्चरिंग डेट देखने की। और अगर आपने बिना देखे एक्सपायर्ड प्रोडक्ट कंज्यूम कर लिया, क्या आपको कोई राइट है? सर भूल जाओ, कोई राइट नहीं मिलेगा, एक भी राइट नहीं मिलेगा। समझ आई बात? चार पांच बातें कर ली अभी तक, सब क्लियर है। Sixth one, be honest in your dealing, choose only from the legal goods and services, discourage unscrupulous practices like black marketing, hoarding, etcetera. आपकी ड्यूटी है choose only from the legal goods. समझाता हूं, एग्जांपल दिए बिना तो मुझे भी चैन नहीं आएगा। आपकी गली में लोग आते हैं बेटा, आपको बोलते हैं अच्छा ये गैस का चूल्हा एक हजार रुपए में, मार्केट में चार हजार रुपए का। आप मिनट नहीं लगाते, आपको पता है चोरी का है, खरीद लेते हो। शॉर्ट कमिंग आ गई, राइट है, right to safety. Choose only from the legal goods. आपको पता है इलीगल गुड्स, आप फिर चूज कर रहे हो उससे। समझ आई बात? ओके बात। सबसे पहली, सबसे पहली, be aware about the various goods and services available in the market so that an intelligence and a wise choice can be made. Be aware about the various goods and services available in the market. बेटा आप कोई प्रोडक्ट खरीदने जा रहे हो, लेट सपोज एसी, बेटा आपको पता होना चाहिए कौन कौन से ब्रांड ये प्रोडक्ट बनाते हैं, आपको कुछ तो नॉलेज होनी चाहिए। पता है क्यों कह रहा है कि आपको नॉलेज होनी चाहिए? आप चले जाना बेटा, अगर आप प्लेन उस फील्ड में कुछ नहीं पता आपको, आपका राइट टू चूज हंड्रेड परसेंट हर्ट होगा, मैं लिख कर दे रहा हूं आपको। वो तो प्रोड्यूसर तो आपको वही बेचेगा बेटा जिसमें उसका मार्जिन ज्यादा है, उसने आपका राइट टू चूज हर्ट कर देना है। इसलिए बेटा आपकी ड्यूटी है, आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से गुड्स एंड सर्विस किस किस ब्रांड के अवेलेबल है मार्केट में। अभी तक सारी बात क्लियर? टेंथ वन जो आप कभी नहीं करते, रिस्पेक्ट द एनवायरमेंट। ओहो विश्वास उठ गया मेरा। Avoid waste, littering and contributing to pollution. ठीक है, हमारी जिम्मेदारी है। ठीक है। Eighth one, file a complaint in an appropriate consumer forum in case of a shortcoming in the quality of goods purchased or the service availed. Do not fail to take action even when the amount involved is small. बेटा केस करो चाहे अमाउंट बहुत कम है, आप ही लोग मैन्युफैक्चरर को ताकत देते हो।
आप केस नहीं करते उसको और ताकत मिल जाती है। अच्छा यहाँ तो कंज्यूमर इग्नोर करता है हर चीज को, ठीक है, वो और धोखाधड़ी करता है। कहता है even when the amount involved is very small, एक रुपए का भी किसी ने धोखा करा है ना, नचा दो उसको, तब है मजे की बात। तो दोबारा कभी रिपीट नहीं होगा, इंडिया में कोई नहीं कर सकता ये हरकत। अगर एक रुपए के पीछे केस हो जाएँगे दस पंद्रह तो कोई भी मैन्युफैक्चरर डर जाएगा इन चीजों से, ठीक है। Ninth one, form consumer society which would play an active active part in educating consumer and safeguarding their interest. बेटा आप जिस भी इलाके में रहते हो वहाँ पर कंज्यूमर सोसाइटीज बनाओ। पता है ना, अनऑर्गेनाइज कंज्यूमर की कोई ताकत नहीं है, लेकिन अगर आप ऑर्गेनाइज हो, आप इकट्ठे हो, तो आपकी ताकत बहुत बड़ी है। तो कहते हैं कंज्यूमर सोसाइटीज बनाओ ताकि सारे कंज्यूमर का सेफ गार्ड कर पाए वो इंटरेस्ट, ठीक है। और मैंने एक छोड़ दिया था, fifth one, assert yourself to ensure you get a fair deal. Assert मतलब अवेयर। बेटा इतने अवेयर रहो कि आपको लगे कि हाँ आपको एक फेयर डील मिली है, वरना आज की तारीख में मैं पहले भी बोल चुका हूं, सेल्समैन बहुत तंदुरुस्त है बेटा, गंजे को कंघी बेच देता है, गंजा घर आके बोलता है कंघी क्यों खरीदी मैंने। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं बेटा, सेल्समैन बहुत खतरनाक है आजकल। मैं तो कई कईयों को तो मैं जानता हूं, नुमेश के में भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, ठीक है ना। सेल्समैन बहुत खतरनाक है, ठीक है ना, और रियलिटी में सेल्समैन होता भी वही है जो गंजे को कंघी बेच पाए, ठीक है ना। चलो ठीक है, सबसे लास्ट पेज पर आओ, सबसे लास्ट पेज पर आओ, सेकंड लास्ट पर आओ, सेकंड लास्ट। समीक्षा है ना, ऐसा नहीं होता क्या यार, बोल दिया है। हाँ शीशा भी बेच दे, नहीं तो गंजा शीशा तो देख सकता है यार, ये क्या बात है यार, यार ये क्या बात है यार सागर, ये तो कोई बात नहीं हुई यार, मतलब गंजे स्मार्ट नहीं होते क्या, तू क्या कहना चाह रहा है? मैं ट्राई करूँगा एक बार, है ले? <laughs> चलो ठीक है बेटा, सेकेंड लास्ट पेज पे हम, अरे यार प्लीज आप चुप हो जाओ, ठीक है ना, जब पढ़ाई कर रहे हैं तो बिल्कुल पढ़ाई। पेज नंबर 140 पर हम हैं, ते, ते, घबराना पौने बारह से पहले पहले। पेज नंबर 140 पर हम हैं, ठीक है। टॉपिक है role of consumer organisation and NGOs. समझ में आ रहा है कौन सा टॉपिक है ये? कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन क्या क्या कर सकती हैं, consumer association, consumer societies, CONSUMER PROTECTION COUNCIL, ये क्या क्या कर सकती हैं, ठीक है। छह पॉइंट दिए गए हैं, खैर ऑल दो सब बहुत आसान है, ठीक है, लेकिन मैं जल्दी जल्दी से पढ़ाता हूं। कहता है they publish periodicals and journal for creating consumer awareness, और ऐसे ही मैं पढ़ रहा हूं इसके साथ साथ। Fifth one, they arrange seminar, workshops and conferences for the purpose of focusing of the problem of consumers. समझो जरा बात क्या कहता है, ये पब्लिश करते हैं पीरियोडिकल्स, जर्नल और जगह जगह पे कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार और वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि कंज्यूमर की प्रॉब्लम पे फोकस कर पाए। समझो क्या कहना चाहता हूं बेटा, किसी इलाके में गए, कंज्यूमर्स के साथ बहुत धोखाधड़ी हो रही थी, एक कंपनी कर रही थी, इसने जाना कि अच्छा ऐसे ऐसे धोखाधड़ी कर रहे हैं, ठीक है। कई बार आपको फेक कॉल्स भी आती हैं, ठीक है ना, आरबीआई की तरफ से कॉल है, अपना डेबिट कार्ड नंबर बताएँ, सर नहीं, नहीं आती। आपका स्टेट बैंक का एटीएम एक्सपायर कर दिया गया है, अब यूज नहीं कर पाओगे जब तक नंबर नहीं बताओगे, सीवीवी पिन बताओ और ये करो और ओटीपी बताओ। करते हैं ऐसा? बेटा इनका काम है आपका इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करना, और ये अपनी तरफ से पूरी मेहनत करता है। ये जब जर्नल पब्लिश करते हैं, पीरियोडिकल पब्लिश करते हैं, तो बताते हैं इस इलाके में इस कंज्यूमर के साथ ऐसा हुआ है, अवेयर रहो। सेमिनार वर्कशॉप्स करते हैं, कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, तो वहां पर जानते हैं कि आपके साथ कैसे किसने धोखा किया। और दूसरी जगह पे जब सेमिनार करते हैं तो बताते हैं यहां पर ऐसा हो चुका है, आपके साथ ना हो जाए ऐसा। तो आपका इंटरेस्ट कहीं ना कहीं सेफ गार्ड कर रहे हैं ये। समझ आई बात? सेकंड वन और fourth one, second one, third one और फोर्थ वन लगभग एक जैसा है। They encourage and educate the consumer to protest against the exploitative and unfair trade practices of seller. They file suit, complain on behalf of consumer. They protest and take action against adulteration, underweight selling and sale of hazardous products. बेटा बात सुन, क्या कह रहा है? पहली बात तो ये कह रहा है, कहता है ये कंज्यूमर को गाइड करता है, प्रोटेस्ट करो, केस करो किसी भी अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस के लिए, चाहे वो ब्लैक मार्केटिंग है, चाहे वो अडल्ट्रेशन है, चाहे वो मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट है या और भी कोई अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस है, हमेशा केस करो। और दूसरी बात ये क्या कर सकता है, अगर आप केस नहीं करना चाहते तो ये कंज्यूमर के बिहाफ पर केस कर सकती है। पढ़ लो पॉइंट नंबर थर्ड ढंग से, they file suit complain on behalf of consumer, power दी गई है इनको। आप नहीं करोगे तो ये आपके बिहाफ पर कर सकते हैं, अगर आपको कोई डर है तो, या आप पैसा नहीं लगाना चाहते तो, या आपको लीगल हेल्प नहीं मिल पा रही तो। ये लीगल हेल्प भी देते हैं, समझाऊं? पढ़ो जरा last one. They provide legal assistance for getting legal remedy against the damages caused to the consumer. They provide legal assistance. Legal assistance कैसे समझो बेटा? देखो, किसी भी एसोसिएशन का बेस होता है, किसी भी एसोसिएशन को चलाने के लिए इसकी जरूरत है। कोई भी एसोसिएशन बिना पैसे के रन नहीं कर सकती, ठीक है। मान लो एक हजार कंज्यूमर ने मिलकर एक एसोसिएशन बना ली और सबने क्या करा, साल के पांच पांच हजार रुपए देने तय करे, पचास लाख रुपए इकट्ठा हो गया। कंज्यूमर एसोसिएशन का काम क्या होगा? कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करना। बोलो यार, कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करना। इन्होंने क्या करा, तीन एडवोकेट हायर करे, ठीक है, जिनको हायर किया गया वन लाख पर मंथ की सैलरी पर, यानी कि साल के कितने जाएंगे, तीन लाख, बारह महीने के, सॉरी महीने के जाएंगे तीन लाख, साल के छत्तीस लाख, पचास लाख इकट्ठा हुआ है। चलो कोई दिक्कत नहीं, पे कर सकता है, पे कर सकता है। पैनल है हायर करा लीगल एडवाइजर का। अगर उन हजार कंज्यूमर के साथ किसी ने भी धोखाधड़ी कर ली तो क्या होगा? सीधा आ जाओ कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन में, साइन करके चले जाओ, लॉयर अपने आप केस लड़ेगा, इनका अपना लॉयर है। और अगर आपको किसी भी हेल्प की जरूरत है ये खुद देगा एडवाइस, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। बेटा कुछ एनजीओज के नाम आपको याद रखने हैं। अगला ही टॉपिक है हमारा, दस लिखे हुए हैं मैंने, आपको जो पांच आसान लगे पांच के नाम कर लेना। वैसे मैं बता देता हूं मेरे हिसाब से आसान क्या है। First one C cube Delhi, consumer coordination council Delhi, CCC है, ठीक है। सेकंड वन बहुत आसान है, common cause Delhi, C square Delhi, C cube Delhi कर लिया, सी स्क्वायर दिल्ली कर लिया। बेटा इसके बाद होगा सीपीसी अहमदाबाद, पांचवें नंबर पे, फिफ्थ नंबर।
CONSUMER PROTECTION COUNCIL Ahmedabad, seventh number Mumbai Grahak Panchayat Mumbai, और ninth one consumer association Kolkata, C A Kolkata. हाँ मैं अपनी बात तो कर ही दो ना। <laughs> सी ए कोलकाता, ठीक है, बात क्लियर, ठीक है। C cube Delhi, C square Delhi, CPC Ahmedabad, Mumbai Grahak Panchayat Mumbai, C A Calcutta, ठीक है। अभी वापसी आओ बेटा, एक टॉपिक करना है हमारे को, ठीक है, वापसी आओ, मैं बताता हूं कहां पर आना है। पेज नंबर 137। बस बेटा दो ही टॉपिक बचे हैं, इसको करने के बाद बस एक टॉपिक बचा है। सांस आ रही है कि नहीं आ रही? नहीं आ रही, नहीं आ रही, नहीं आ रही, नहीं आ रही। <clears throat> चलो चलो, पेज नंबर 137 पे कुछ 15 मिनट का अब से हमारा काम रहता है। टाइम बताना क्या हुआ है, ग्यारह नौ, पंद्रह मिनट, दस, ग्यारह दस, ग्यारह पच्चीस से पहले पहले हमारी छुट्टी हो चुकी होगी। चलो ठीक है बेटा, ways and means of CONSUMER PROTECTION सुन लो बेटा, आप टॉपिक सुन लो, ठीक है, मजाक बहुत होगी। Ways and means of CONSUMER PROTECTION, कौन कौन कैसे कैसे कंज्यूमर को प्रोटेक्ट कर सकता है। बेटा ये पांच लोग हैं जो कंज्यूमर को प्रोटेक्शन देते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात कंज्यूमर हिमसेल्फ या हरसेल्फ। बेटा कंज्यूमर अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता है इफ ही इज और she is well aware about his right, responsibilities, relief available about the courts. बेटा अगर आपको सब पता है ना, सच में आईने में सब राइट्स पता है, सब रिस्पॉन्सिबिलिटीज पता है, रिलीफ क्या क्या कोर्ट दे सकती है पता है, कोर्ट्स के बारे में पता है, बेटा आपसे ज्यादा प्रोटेक्शन आपको कोई नहीं दे सकता। किसी की मजाल नहीं है बेटा आपको धोखा दे दे अगर आपको लॉ से आप ढंग से अवेयर हो तो, ठीक है ना। सबसे पहले तो कंज्यूमर खुद को प्रोटेक्ट कर सकता है। दूसरी बात बेटा, फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है सेल्फ रेगुलेटरी बिजनेस। बिजनेस अपने आप को बेटा, सॉरी, बिजनेस भी कंज्यूमर को प्रोटेक्शन दे रहे हैं, नहीं दे रहे यार। कस्टमर केयर सेंटर तक उन्होंने एस्टैब्लिश कर दिया आपको प्रोटेक्शन देने के लिए, और कैसे प्रोटेक्शन दे, ठीक है। ये टॉपिक हमने कहीं ना कहीं पहले सारा पढ़ लिया, मैं ये बता रहा हूं आपको, ठीक है ना बेटा। बिजनेस तो खुद ही आपको प्रोटेक्ट लगे, करने में लगे। जितनी बड़ी फर्म है बेटा वो बहुत अच्छे से जानती है कि कंज्यूमर की इंपॉर्टेंस क्या है उनकी जिंदगी में। वो कभी नहीं चाहते बेटा कंज्यूमर बेस उनका खराब हो, तो बेटा वो आपको खुद ही प्रोटेक्शन दे रहे हैं। सैमसंग कोई भी एग्जांपल ले लो, आज की तारीख में हर बड़े डिस्ट्रिक्ट में उसका बेटा कंज्यूमर केयर सेंटर होगा, लगभग हर सिटी में। क्यों बेटा? कहीं ना कहीं वो आपको प्रोटेक्शन देना चाहता है, वो नहीं चाहता उसका कंज्यूमर बेस खराब हो, ठीक है ना। बात क्लियर। जियो स्टोर हर बड़ी सिटी में, भाई वो नहीं चाहते किसी भी तरीके से कंज्यूमर बेस खराब करना, ठीक है। तो बेटा कंज्यूमर अपने आप को प्रोटेक्शन दे सकता है, बिजनेस भी कंज्यूमर को प्रोटेक्शन देने की कोशिश करे। कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन सर नहीं दे रही, इतना ज्यादा तो राइट दे दिया आपने उनको बेटा। वो जगह जगह पे सेमिनार कर रहे हैं, वर्कशॉप कर रहे हैं, पीरियोडिकल पब्लिश कर रहे हैं, जर्नल, सिर्फ आपको सेफ गार्ड करने के लिए, आपके यहाँ पर केस तक कर रहे हैं, और क्या करें वो।
तो बेटा वो भी आपको प्रोटेक्शन दे रहा है कहीं ना कहीं। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट दे रही है आपको प्रोटेक्शन। लॉ किसने बनाया? CONSUMER PROTECTION ACT 1986, government ने। 100 से ज्यादा कानून है कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने, किसने बनाए? गवर्नमेंट ने। तो बेटा गवर्नमेंट तो कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट कर ही रही है आपको। एक बात जो आपको नहीं पता थी वो मैं बता रहा हूं, बिजनेस एसोसिएशन। देखो कहीं ना कहीं वर्ड आया होगा, आया है? <clears throat> इसमें दो वर्ड लिखे हैं, फिक्की और सीआईआई। बेटा बिल्कुल मिठी नहीं है ये, बिल्कुल FICCI. Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry and CII, Confederation of Indian Industries. नाम सुना है कभी इनका? 11th क्लास पास नहीं हो तुम। चैप्टर नंबर 10 इंटरनल ट्रेड, सबसे लास्ट टॉपिक। रोल क्या है कॉमर्स और इंडस्ट्री का इंटरनल ट्रेड को प्रमोट करने में, वो टॉपिक है ये। पढ़े नहीं ना 11th कभी, छोले देकर पास हुए तो पता कैसे होगा? दो छोले और टीचर्स को। बेटा दो एसोसिएशन है, फिक्की और CII, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, Confederation of Indian Industries. बेटा they work on a national level. देखो कुछ बिजनेस एसोसिएशन ऐसी होती है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करती है, कुछ होती है जो नेशनल लेवल पे काम करती है। अगर मैं बोलूं सहारनपुर व्यापार मंडल, डिस्ट्रिक्ट लेवल। आईआईए का नाम सुना है? ये तो सुना है, ये भी एक बहुत तगड़ी एसोसिएशन है बेटा, उनसे भी तगड़ी है फिक्की और सीआईआई है। इनका काम क्या होता है बेटा? देश में इंटरनल ट्रेड को प्रमोट करना, और बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज इनका पार्ट है। जिन उन देखो हर एसोसिएशन का मेंबर बनने के कुछ नियम रहते होंगे। मैंने बताया ना एसोसिएशन को चलाने के लिए पैसा चाहिए, लेकिन नियम भी तो रहते होंगे ना। क्या आपका एसोसिएशन में रोल क्या रहेगा, आप एसोसिएशन के, के लिए क्या कंट्रीब्यूट करोगे, कहीं कहीं कायदे कानून मानोगे तभी साइन करोगे कि मैं सारे कायदे कानून मा-, अ, मानता हूं, तभी तो आपको मेंबरशिप देंगे। तो बेटा फिक्की और सीआईआई का भी एक सिंपल सा रूल है। देखो बहुत सारे कानून होंगे, इनके भी नियम होंगे, लेकिन मैं वो नियम बताता हूं जो आपके लिए जरूरी है। बेटा आप इन दोनों बिजनेस एसोसिएशन के मेंबर तभी बन सकते हो जब आपने किसी कंज्यूमर को धोखा ना दिया हो, आप कभी भी कोई कंज्यूमर कोर्ट में केस ना हारे हो, ये तभी मेंबर बनाती है। और अगर मेंबर बना लिया उसके बाद केस हुआ और उसके बाद हार गए तो बेटा आपकी मेंबरशिप टर्मिनेट। यानी कि बेटा ये इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं कंज्यूमर को प्रोटेक्ट तो कर ही रहा है। तो बिजनेस एसोसिएशन भी बेटा कंज्यूमर को प्रोटेक्शन देती है। बात समझ में आई? अब सबसे पहले पेज पर आ जाओ, सबसे पहला पेज सबसे लास्ट में। अभी तक सबसे पहला पेज ही नहीं कराया, बाकी सब करा दिया। ठीक है जी। आज कशिश की छुट्टी के, ओ, वो अगले ट्यूशन की छुट्टी तय।
हाँ थकान होगी, ठीक है ठीक है भाई, बिल्कुल सोना चाहिए, थकान बहुत हो जाती है इतना सब पढ़ोगे तो। चलो बेटा पहले पेज पर अब आ चुके हैं हम, ठीक है। टॉपिक का नाम है CONSUMER PROTECTION, ठीक है, मीनिंग ऑफ CONSUMER PROTECTION। सब मेरी तरफ देख रहे हैं, पहले पहले सब मेरी तरफ देख रहे हैं, पहले बेस क्लियर करो बाबूजी, मेरी तरफ देख लो। हाँ जी, मीनिंग ऑफ CONSUMER PROTECTION, ठीक है बेटा। CONSUMER PROTECTION का मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि कंज्यूमर को प्रोटेक्ट कर दो from the unfair trade practices या मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट या ब्लैक मार्केटिंग या अडल्ट्रेशन, सिर्फ प्रोटेक्शन नहीं आता। ये बहुत वाइडर टर्म है। ये कहते हैं कंज्यूमर को प्रोटेक्शन तो देना ही देना है, एज वेल एज उनको बेटा अवेयर करना है about their rights, about the responsibilities, about the relief available, about the courts. यानी कि बेटा प्रोटेक्शन तो देना ही देना है, और अगर आप उनको एजुकेट भी कर रहे हो ना इन चीजों के बारे में, राइट्स के बारे में, रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में, तो कहीं ना कहीं बेटा आप CONSUMER PROTECTION ही कर रहे हो, ठीक है। और बता देता हूं बेटा, CONSUMER PROTECTION की इंपॉर्टेंस दोनों के लिए बहुत जरूरी है, कंज्यूमर के लिए भी और बिजनेसमैन के लिए भी। अब आप सोचते हो यार बिजनेसमैन को कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करके क्या मिलेगा, उसको तो एक्सप्लॉइट करके ही मिलता कुछ। नहीं बेटा, ऐसा नहीं है, ठीक है। करेंगे बात, लेकिन पहले बात करते हैं CONSUMER PROTECTION की जरूरत कंज्यूमर को क्यों थी। सबसे पहली बात कंज्यूमर इग्नोरेंस। यूजुअली बेटा आप देखते हो consumer is ignorant about their right and the responsibilities. अच्छा चलो ठीक है, आज आपने पढ़ लिया, आप कॉमर्स साइड के स्टूडेंट हो, आज से पहले कितना जानते थे रिस्पॉन्सिबिलिटीज को, या साइंस साइड वाले कितने जानते हैं? कोई नहीं जानता बेटा। कंज्यूमर इज ऑलवेज इग्नोरेंट, इसलिए जरूरत है CONSUMER PROTECTION की। हम इग्नोर करते हैं चीजों को बेटा जो हमारे साथ हो रही है, ठीक है ना। एमआरपी दस रुपए, अगर कोई रेलवे स्टेशन पे जबरदस्ती कर रहा है, बारह बारह भी दे के आता है। हम खुद ही इग्नोर करते हैं बेटा। मांग सकता है, उसकी पावर नहीं है, मांग दे, एक बार केस ठोक दो, जिंदगी में नहीं कभी करेगा रिपीट। मानते हो इस बात को? हम इग्नोरेंट है, इसलिए जरूरत है CONSUMER PROTECTION की, हमें एजुकेट करने की जरूरत है। दूसरी बात, अनऑर्गेनाइज्ड कंज्यूमर। बेटा कंज्यूमर कभी इकट्ठा ही नहीं था, किसने इकट्ठा करा? CONSUMER PROTECTION ACT 1986 ने। ये एक्ट ना होता तो कभी इकट्ठा हो पाते। उसने पावर दी, तीन लेवल पर काउंसिल बना लो, ठीक है ना। अनऑर्गेनाइज्ड थे आज से पहले, अब पावर मिली कि ऑर्गेनाइज्ड हो सकते हैं। And third one is wide spread exploitation of consumer. बेटा बहुत बड़े लेवल पर एक्सप्लॉइटेशन हुआ है कंज्यूमर का, पता है क्यों? तब से, कब से स्टार्ट हुआ ये? जब पता लगा ना consumer is the king of market after 1991 globalisation, जब कंज्यूमर किंग बन गया तो बेटा अब कंपनीज को लगा और कोई तरीका तो है नहीं। पहले तो हम किंग थे, जैसा मर्जी बनाते थे, जैसा मर्जी खरीदता था, कमाते भी बढ़िया थे, अब तो कंज्यूमर के पीछे पीछे घूमना पड़ता है, ठीक है, इनको एक्सप्लॉइट करते हैं और कमाते हैं। तब से स्टार्ट हुआ एक्सप्लॉइटेशन, और तब से कानून ने अपना काम स्टार्ट कर दिया। बेटा बहुत बड़े लेवल पर एक्सप्लॉइटेशन हो रहा था, इसलिए जरूरत थी CONSUMER PROTECTION की, इसलिए जरूरत थी कोई कहीं ना कहीं कोई राइट देने की, कहीं ना कहीं कोई कोर्ट एस्टैब्लिश करने की।
ठीक है, अब from the view point of business last topic, पाँच हेडिंग और फिर छुट्टी। ठीक है, पाँच मिनट लगेंगे। चलो बेटा, सबसे पहली बात है long term interest of the business. अब सुन लो बेटा बात, देखो अगर आप कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट करते हो कितने दिन चल जाएगी आपकी दुकान? साल दो साल। आज डुप्लीकेट प्रोडक्ट देना शुरू करो, आज कमाना शुरू करो, डुप्लीकेट प्रोडक्ट देकर छह महीने के अंदर अंदर दुकान बदनाम हो जाएगी, छह महीने नहीं लगेंगे। बेटा अगर आप लॉन्ग रन में कुछ कमाना चाहते हो, अगर आपका लॉन्ग इंटरेस्ट है, लॉन्ग टर्म का इंटरेस्ट है बिजनेस में, तो बेटा आप ऐसा सिर्फ एक केस में कर सकते हो, just by satisfying the customer. It is not only the satisfied, it is sorry, it is only the satisfied customer who not only lead to the repeat sales but also give positive feedback to the other. ये वो सेटिस्फाइड कस्टमर ही है बेटा, खुद तो दस बार खरीदेगा आपकी दुकान से, पचास बार खरीदेगा, सौ बार खरीदेगा एक साल में, दस और को बताएगा इस दुकान पे सामान बहुत अच्छा मिलता है। तो बेटा लॉन्ग रन में कमा जाओगे अगर कस्टमर को सेटिस्फाई करोगे, और नहीं करोगे तो नुकसान आप ही का है, छह महीने में दुकान खराब हो जाएगी। तो बेटा CONSUMER PROTECTION करके ही कमा सकता है हम लॉन्ग रन में, पहली बात बिजनेस के व्यू पॉइंट से। सेकेंड वन क्या लिखा हुआ है, बिजनेस यूजेस सोसाइटी रिसोर्सेस। ये बात बिजनेस एनवायरनमेंट में भी मेरे से कभी ना कभी कहीं ना कहीं सुनी है। बेटा देखो, एक बिजनेस है, रॉ मटेरियल उसको सोसाइटी से मिलता है, ठीक है, फिनिश, सॉरी मशीनरी सोसाइटी से मिलती है, फाइनेंस सोसाइटी से मिलता है, लेबर सोसाइटी से मिलती है, इन सब का इस्तेमाल करके फिनिश गुड्स बनाता है, बेचता किसको है, सोसाइटी को। For receiving of input and for supplying of output, we are totally dependent upon the society. Business is totally dependent upon society. तो बेटा जो सोसाइटी का सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कंज्यूमर, क्या आप उसको प्रोटेक्शन नहीं दे सकते? सब कुछ तो सोसाइटी का इस्तेमाल कर रहे हो, तो सोसाइटी को प्रोटेक्ट तो करो। समझ आई बात? Third one is social justification, fourth one is moral justification, sorry हाँ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो जस्टिफिकेशन एक ही बात है, और फोर्थ वन इज मॉरल और एथिकल। मॉरल कह लो चाहे एथिकल कह लो, एक ही बात है। मैं दोनों बातें क्लियर करता हूं। बेटा देखो एक बात समझो, हर चीज के लिए कानून नहीं बनाया जा सकता और ना ही हर कानून को बहुत बहुत अच्छे से फॉलो कराया जा सकता, क्योंकि रिसोर्सेज बहुत चाहिए। आपने कानून बना दिया चाइल्ड लेबर, लेकिन हर चीज बेटा बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं हो सकती, और ये जाँच करने के लिए कि फॉलो हो रही है कि नहीं, इतने सारे रिसोर्सेज भी नहीं होते। हर चीज के लिए कानून नहीं हो सकता। लेकिन बेटा कहीं ना कहीं हमारी कोई सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बैठती है सोसाइटी के लिए, कानून भी नहीं भी है, मैं बोलता हूँ लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, पर सोशल तो होगी। पहले तो लीगल भी है, कानून भी है CONSUMER PROTECTION ACT 1986। मैं मानता हूँ अगर आप इसको इग्नोर भी कर रहे हो तो यार मॉरल तो है, सॉरी सोशल तो है।
एक इंसान की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत सारी चीजों के लिए बैठती है। पढ़ते हो इलेवेंथ क्लास पढ़ा था ना, social responsibility towards different interest group. हमारी कस्टमर के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी वर्कर के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है, डायरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है, शेयर होल्डर के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कम्युनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है, गवर्नमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सर मैं बोलता हूं अगर लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं भी है तो सोशल के एंगल से ही सोच लो, चलो हम सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं, इसके लिए कुछ कर ही दें, कस्टमर को रीजनेबल मार्जिन पे ही गुड सप्लाई कर दें, बेटर क्वालिटी प्रोडक्ट ही दे दें। तो बेटा कहीं ना कहीं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। और फोर्थ वन बात बोलती है इथिकल और मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी या कंसर्न या जस्टिफिकेशन, कुछ भी बोल लो एक ही बात। बेटा चलो मैं बोलता हूं लीगल भी नहीं है, चलो सोशल दिमाग से सोशल भी निकल गई, वह मॉरल तो है। डुप्लीकेट प्रोडक्ट आप किसी को सप्लाई कर दो, उसको कोई हार्मफुल इफेक्ट इतना हो जाए कि उसको डेथ हो जाए, तो ये इथिक्स है, ये मोरालिटी है क्या? संस्कार कहां गए, खत्म। तो बेटा अगर लीगल नहीं भी थी, अगर सोशल नहीं भी नहीं थी, तब भी मॉरल तो कहीं ना कहीं थी, ठीक है। And last one is government. बेटा देखो कोई बिजनेस नहीं चाहता कि गवर्नमेंट इंटरवेन करे हमारी वर्किंग में। कोई चाहता है कि बिजनेस में आए गवर्नमेंट और इंटरवेन करे और रेड करे और नुकसान देकर जाए आपको? नहीं, कोई नहीं चाहता। किसी बिजनेस को पसंद नहीं है कि गवर्नमेंट के इंटरवेंशन हो। तो बेटा देखो एक सीधा सा काम है, या तो आप अपनी मर्जी से कंज्यूमर को प्रोटेक्ट कर लो, वरना गवर्नमेंट को बहुत अच्छे से आता है कराया कैसे जाता है, सिंपल सी बात है। नहीं आता गवर्नमेंट को, ढंग से करा लेगी बेटा रिस्पॉन्सिबिलिटी तो पूरी। क्योंकि देखो बेटा अगर कभी रेड होती है ना किसी बिजनेस में, बहुत सारे नुकसान हो जाते हैं। मैं बोलता हूं देखो कोई मेडिकल स्टोर है, ठीक है, मेडिकल स्टोर की आड़ में ड्रग्स बेच रहा था, ठीक है, गवर्नमेंट को पता लग गया, रेड हो गई। अब आप देखो नुकसान कितने होंगे। आपने नहीं करी ना अपनी कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी, नहीं करी ना, आपने ड्रग्स बेचा ना, अब गवर्नमेंट ने इंटरवेन किया, अब देखो नुकसान। पहली बात लाइसेंस कैंसिल होगा, दूसरी बात जेल होगी, इंप्रिजनमेंट होगा, फाइनेंशियल लॉस होगा, पैसे का नुकसान, इमेजरेबल रेप्यूटेशन का भी लॉस हो जाएगा। मेजरेबल ही नहीं कर पाओगे कि कितना नुकसान हुआ, चार नुकसान इकट्ठे होंगे। तो बेटा आपकी मर्जी है, या तो खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर लो, वरना गवर्नमेंट को बहुत अच्छे से आता है कि कराई कैसे जाती है पूरी। ठीक है, चैप्टर खत्म हो गया, बाय बाय।